देज बिदेज की सभी खबरे जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन दमाने बिल्सी भी ना भुलें क्योंकि हर खबर पर हमारी पहली नजर नमस्कार कॉबेट बुलेटिन न्यूज में आपका स्वागत है मैं हूँ हिना इकबाल खान चलिए बात करते हैं आज की खास खबरों की खबर हल्दवानी से है कलसिया नाले ने लिया अपना विक्रार रूप आसपास बसे लोगों की अटकी सान से हल्दवानी को उत्तरा खंट का मुख्य द्वार कहे जाने वाले क्षेत्र में मूसलाधार बारिश के चलते नदी नाले उफान पर है जिसके चलते जनजीवन अस्थ व्यस्थ होता दिखाई दे रहा है काथगोदाम क्षेत्र में कलसिया नाले ने एक बार फिर अपना रौदर रूप दिखाकर लोगों की सान से रोक दिया है हालात यह हो गए कि कुछी देर की बारिश में कलसिया नाले ने अलग-अलग रूप दिखाकर लोगों को दरा दिया है तेज गड़-गड़ आहट और बादलों की जमाजम बारिश से नदी नाले उफान उपर आ गए है यहां तक लोगों की सांसे एटकने के साथ साथ किसानों को भी भारी नुकसान होता दिखाई दे रहा है दो दिन पहले कलसिया नाले ने अपना विक्राल रूप दिखाया था उसके बाद नाले के तटबंधों को मजबूत बनाने की बाते उचने लगी थी लेकिन अब से कुछ देर पहले एक बार फिर नाले ने अपना रौदर रूप दिखाया हालांकि नाले में आई बाड से अभी किसी प्रकार के नुकसान की सूचना नहीं है लेकिन नाले के किनारे बसे लोगों के घरों को नाले में बार बारा रही बाड से खत्रा पैदा हो गया है कलसिया नाले ने अपना विक्राल रूप दिखा कर आज पास के लोगों की सांसों को रोक दिया है शासन प्रशासन से लोगों ने गुहार लगाई है सभी लोगों का कहना है उनकी जल्द से जल्द मदद की जाए नहीं तो यह कलसिया नाला अपना विक्राल रूप लेकर न जाने कितने घरों को तबाह और बर्बाद करेगा आप देख रहे हैं जाकिर अनसारी की विशेश रिपोर्ट फिल्हाल खबरों में इतना ही ऐसी ही छोटी बड़ी देश विदेश की खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें शेर करें बेल आइकन दबाना बिलकुल भी न भूले क्योंकि हर खबर पर है हमा पहली नजर